हरे किश्णा दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे आज कर मौसम चेंज हो रहा है सर्दी खासी जुखाम सभी को लगा है बच्चे बड़े बुड़ों सबको लगा हुआ है तो चलिए आज कैंडी बनाते हैं जिससे हमें खासी में औ कई सबसे पहले खुब अच्छे से दोलेना है फिर उसके बार मुझे ईसे एक पर चारोटरफ चेला उसके इसे आगे ह grain जिससे जो सब्सक्राइब कर अच्छे से उतर जाएं देखे मैंने अग्रको कैसे हां ताल कर शकराएं जिएए हैं खुण साधी चीकले निकल गए है और अच्छे से मेरी अद्रक साफ हो गई है अब मैं इसके छोटे छोटे टुक्डे करूँगी तो यह मैंने चोटे और ली ए हैं और अब इसको मैं मैं ग्राइंडर में डालकर पीस लोगी महीन महीन पीस लोगी फिर उसके बाद मैंने कढ़ाई चढ़ा दिये उसमें 2 टैबल स्पून मैंने देशी घी डाला हुआ है अब इसे मैं अपना अद्रक का पेश जो मैंने पीसा था उसे मैं डालकर थोड़ी देर भून लोगी फिर मैं गुड़ लोगी उसे कद्दू कस कर लोगी जिससे की वह अच्छे से मेंट हो जाए तो मैंने ये दिखिए कद्दू कस कर लिया है और इतरा मेरी अद्रक भी धुन रही है और मैंने जो गुड़ को कद्दू कस किया था उसे मैंने अद्रक में मिक्स कर दिया है बहुत फोड़ा सा हल्डी जाला तो हैं नकाल के लेकर कढारी को म찌ने लगा तो यृ लगा ऊसके लड्ड़वाने के बाद इस और फिषी सक्कर में अलग रखiest के लाज़ाक में हम आख़ने के लगल बाने के बारा का ने करेमा पहर पेड़ी लेकरे लाज हिस्टय इक लखिकी है और इससे बहुत ज़ल्डी खास्यासी सई cultiv जाती है। आप भी बनाके देखए हंडेर्ट परस चाये जितनी भी पुरानी से पुरानी खासी हो सई जाती हो। और बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं तो बनाइए कभी नहीं खराब होते हैं